हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है Mrinal Ghosh और मेरा YouTube Channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको दिखाएंगे कैसे हम बहुत ही आसान तरीके से LIC premium payment हो जाने के बाद LIC premium payment receipt online में डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमको कोई भी एक ब्राउज़र से गूगल पे जाना पड़ेगा। गूगल पे चला जाएंगे तो नीचे हमको सर्च बार दिखेगा, वही सर्च बार में जाके हमको लिखना पड़ेगा LICI। तो हम क्या करेंगे, सर्च बार में जाके LICI लिख के सर्च कर देंगे। तो देखिए इधर पहला वाला जो लिंक आ गया L I C India dot in, वही लिंक पे क्लिक करना पड़ेगा। वही लिंक पे क्लिक कर देंगे तो life insurance corporation of India का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, पहला वाला लिंक पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए इधर life insurance corporation of India का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गया। तो इधर हमको राइट साइड में आना पड़ेगा। राइट साइड में आ जाएंगे तो इधर हमको एक ऑप्शन मिल जाएगा पे प्रीमियम, वही पे प्रीमियम ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। पे प्रीमियम ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो देखिए इधर दिखा रहा है एक एक्सटर्नल लिंक ओपन होगा। तो इधर हमको क्या करना पड़ेगा, इधर हमको ओके करना पड़ेगा। ओके कर देंगे तो एक नया पेज इधर ओपन हो जाएगा, तो हम ओके कर देंगे। तो देखिए इधर एक नया पेज ओपन हो गया LIC ई सर्विसेज का। तो ये LIC ई सर्विसेज के अंदर थोड़ा नीचे आ जाएंगे तो इधर हमको एक ऑप्शन मिल जाएगा पे डायरेक्ट। पे डायरेक्ट के अंदर थोड़ा राइट साइड में आ जाएंगे तो इधर हमको एक ऑप्शन मिल जाएगा व्यू और download receipt complete transaction only, वही view and download receipt option पे क्लिक करना पड़ेगा। इधर क्लिक कर देंगे तो व्यू एंड डाउनलोड रिसिप्ट का पेज आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, view and download receipt option पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए इधर view and download receipt complete transaction only का पेज आ गया। तो इधर हमको कुछ बेसिक डिटेल्स फिलअप करना पड़ेगा। इधर हमको सबसे पहले पॉलिसी नंबर डालना पड़ेगा, उसके बाद डेट ऑफ ट्रांजैक्शन कब पेमेंट हुआ है वही डेट डालना पड़ेगा। ये दोनों डालने के बाद हमको थोड़ा नीचे आना पड़ेगा। नीचे आ जाएंगे तो इधर हमको ट्रांजैक्शन टाइप सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो इधर ड्रॉप डाउन लिस्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। ड्रॉप डाउन लिस्ट पे क्लिक कर देंगे तो पहला वाला जो ऑप्शन दिखेगा रिन्यूअल, प्रीमियम और रिवाइवल, वही ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, इधर पूरा फिलअप कर देंगे। पूरा फिलअप करने के बाद सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो इधर हम पूरा फिलअप कर दिया। पूरा फिलअप करने के बाद नीचे जो सबमिट ऑप्शन दिख रहा है वही सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। सबमिट कर देंगे तो देखिए इधर हमको पॉलिसी का डिटेल्स दिख रहा है। तो इधर हमको सबसे पहले रिसिप्ट नंबर दिखेगा, उसके बाद पेमेंट डेट दिखेगा, उसके बाद अमाउंट कितना पेमेंट हुआ है वो हमको दिख रहा है। इधर जो रिसिप्ट नंबर दिख रहा है वही रिसिप्ट नंबर के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। उधर क्लिक कर देंगे तो रिसिप्ट पीडीएफ में ओपन हो जाएगा। तो देखिए इधर LIC premium payment receipt PDF में ओपन हो गया। तो इसको हम चाहे तो इधर से डाउनलोड करके सेव करके भी रख सकते हैं, या फिर हम चाहे तो इसको प्रिंट आउट भी निकल सकते। तो देखिए ऊपर में राइट साइड में डाउनलोड का ऑप्शन भी हमको मिल जाएगा, उधर राइट साइड में प्रिंट का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो ऐसे ही हम बहुत ही आसान तरीके से LIC premium payment हो जाने के बाद LIC premium payment receipt online में डाउनलोड कर सकते। I hope मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और बहुत सारे शेयर करना और मेरे को कमेंट करके बताना कि कैसा लगा। और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कोई नया वीडियो के साथ। जय हिंद।